ओके हे सो व्हाट्सअप बैक टू टेक दोस्तों, आज के इस वाले में बात करने वाले हैं एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम के बारे में जो कि काफ़ी सारे लोगों के साथ हो रही है और काफ़ी सारे लोगों के साथ आगे आ भी सकती है। तो अगर आपके पास कोई भी bank account है और आप लोग ऑनलाइन ट्रांजेक्शन करते हो तो ये वाली वीडियो आपको जरूर देखनी चाहिए। आपको बता दें कि यहाँ पर इस टाइम bank account में पैसे होल्ड होने का बहुत ज़्यादा यहाँ पर केस सामने आ रहा है। bank account है उसमें पैसे लीन कर दिए जा रहे हैं, पैसे को होल्ड लगा दिया जा रहा है और आप लोग उस पैसे को विड्रॉल नहीं कर पा रहे हो। मान लीजिए कि आपके अकाउंट में दस हज़ार रुपये थे, अब वहाँ पर छः हज़ार रुपये जो है आपका लीन कर दिया गया, होल्ड कर दिया गया है, तो आप सिर्फ चार हज़ार विड्रॉल कर सकते हो और छः हज़ार आपका उसी में पड़ा रहेगा जब तक कि आप उसका सोल्यूशन नहीं करते हो। तो क्या होता है, ये lien amount क्यों होल्ड किया जाता है, क्या अगर आपके bank account में होल्ड हो गया तो कैसे इसको हटाना है, क्या सोल्यूशन होगा, सारी जो डिटेल जो है आपको इस वाले वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो चलिए मैं पहले आपको लेके चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर दिखाता हूँ कि मेरे bank account में पैसे होल्ड हुए हैं और उसका प्रूफ देता हूँ। साथ ही मैं थोड़ा सा वहाँ पर रीजन भी दूंगा कि क्यों यहाँ पर होल्ड किया जाता है। उसके बाद फिर आपको अच्छे से समझाऊंगा कि क्या सोल्यूशन होने वाला है, कैसे कैसे ये पैसा आपको दोबारा से मिल सकते हैं। तो चलिए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। पर दोस्तों उससे पहले बता दें कि अगर आपका इस वाले वीडियो से काम हो जाता है, अगर आपका भी यहाँ पर पैसा विड्रॉल हो जाता है, hold amount छूट जाता है, तो यार प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल में पहली बार है तो सब्सक्राइब करिएगा। चलिए शुरू करते हैं। ओके, तो चलिए अब आपको हम दिखा देते हैं यहाँ पर अपना icici bank open करके कि जो यहाँ पर लीन हुआ है मेरा अमाउंट या फिर जो होल्ड हुआ है, आपको थोड़ा सा दिखा देते हैं, फिर आपके उसके बारे में बताएंगे कैसे यहाँ पर क्या चीज़ें हुई हैं। हालांकि मैंने अभी इसको ट्राई नहीं किया हटाने का, तो ये अभी तक मेरा लगा ही लगा ही हुआ है। तो यहाँ पर मैं आपको फिर भी बता देता हूँ कैसे होता है। यहाँ पर स्टेटमेंट पे लेके चलता हूँ आपको सीधे सीधे। तो अभी आप देख पा रहे हैं कि मेरा जो अवेलेबल बैलेंस आपको शो कर रहा है वो one six double five show कर रहा है, बट यहाँ पर आप देख पा रहे हैं अवेलेबल बैलेंस यहाँ पर आपको देखिए शो कर रहा है फोर सिक्स सिक्स फाइव, यानी कि लगभग तीन हज़ार दस रुपये यहाँ पर जो है हमारा होल्ड हुआ है। ठीक है, अब इस होल्ड होने का रीज़न क्या है वो भी अभी आपको बताऊंगा, ये हमें मिलेगा कैसे वो भी मैं बताऊंगा। अभी तक मैंने इसको लेने का ट्राई नहीं किया है, मैंने बस इसका डिटेल निकाला है कैसे कैसे हो सकता है, कैसे वापस मिल सकता है मुझे, बस वो चीज़ मैं आपको समझाना चाहता हूँ। यहाँ पर मैं बता दूँ कि ये वाला जो एप्लीकेशन है या फिर ये वाला, यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि ये वाला जो पैसा है यहाँ पर जो होल्ड हुआ है ये तीन जीरो एक जीरो, इसके होल्ड होने का रीज़न क्या है, ये एक लोन एप्लीकेशन था जो कि आपको बता दूँ फर्जी था। वहाँ पर मैंने गलती से बस उस लोन एप्लीकेशन को क्लिक करके अपना bank account ऐड कर दिया था और वो डायरेक्ट बिना मेरे से कोई भी लोन एग्रीमेंट करवाए, कोई भी चीज़ करवाए, वो पैसा ट्रांसफ़र कर दिया था इसमें। और उस वाले पैसे को ट्रांसफ़र होने के बाद यहाँ पर जो है चार से पाँच दिन बाद या एक हफ्ते के अंदर अंदर ये जो पैसा है ये मेरे bank account में लीन कर दिया गया, यानी कि होल्ड कर दिया गया। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं include lien amount if any, तो इस तरीके से लिखा रहेगा, मतलब जिस पे स्टार बना रहेगा, मतलब कि आपका यहाँ पर कोई ना कोई अमाउंट लीन लगा हुआ है, तब ये ऐसे शो करेगा। ठीक है, अब मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि ये हटाने का क्या प्रोसेस है, कैसे होगा, तो वो मैं आपको कैमरे पर भी समझा सकता हूँ, बट थोड़ा सा यहाँ पर भी बता देता हूँ। बट मैं थोड़ा सा यहाँ पर भी समझा देता हूँ कि ये जो लीन लगता है वो दो तीन चीज़ों से होता है। जैसे पहला कि अगर आपने किसी यहाँ से लोन लिया है उसका ई एम आई आप नहीं पे कर रहे हैं उस वजह से, कहीं पर आपने फ्रॉड ट्रांजैक्शन किया हुआ है उस वजह से भी हो सकता है। साथ ही में कहीं फ्रॉड एप्लीकेशन से आपने लोन अप्लाई कर दिया हो और फ्रॉड जगह से आपके अकाउंट में पैसा आ चुका हो, तो जहाँ जहाँ से पैसा आया रहेगा, जितने भी अकाउंट उस वाले चीज़ से लिंक रहेंगे वो सारी चीज़ें ब्लॉक हो जाएंगी। आपने कोई गलती नहीं करी है, लेकिन जिसने आपको पैसा भेजा है उसने कोई फ्रॉड किया है तो भी आपके bank account में जो पैसा है वो लीन कर दिया जाएगा, होल्ड कर दिया जाएगा। चलिए मैं आपको डिटेल में समझाता हूँ कि ये हटेगा कैसे और क्या चीज़ें होंगी, ताकि आपको क्लियर हो जाए और आप भी अपना जो bank account में मनी होल्ड हुआ है या फिर लीन हुआ है उसको आसानी से निकाल पाए, विड्रॉल कर पाए। तो चलिए लेके चलते हैं आपको कैमरे पर। ओके, तो जैसा कि अभी आपने हमारा मोबाइल वाला प्रूफ देख लिया कि क्या क्या चीज़ें यहाँ पर थी, वहाँ पर होल्ड हुआ है मेरा तीन हज़ार दस रुपये। और यहाँ पर ये होल्ड होने का रीज़न अब मैं आपको एकदम सही सही से डिटेल में समझा देता हूँ। जैसे कि मैंने आपको अभी पीछे बताया ही है कि इसका मैंने एक लोन लिया हुआ था, एक फर्जी एप्लीकेशन मैंने इंस्टॉल कर लिया था गलती से, और वहाँ से ये जो पैसा है मेरे अकाउंट में आ चुका था। मैंने यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट डिटेल ऐड कर दिया था। हालांकि मैंने वहाँ पर लोन अप्लाई नहीं करा था, बट सिर्फ bank account डिटेल ऐड करने के बाद मैंने बैक कर दिया था एप्लीकेशन, और उन्होंने तीन हज़ार दस रुपये क्रेडिट कर दिए थे और मेरे से यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये की डिमांड हो रही थी सिर्फ पाँच दिनों के अंदर। उसके बाद मेरे को यहाँ पर पे करना पड़ा था वो पाँच हज़ार रुपये एक्स्ट्रा भी, और यहाँ पर फिर मेरे को ये हमारे bank account में होल्ड भी कर दिया गया था वो पैसे पूरे का पूरे। जब मैंने इसके बारे में पता किया, अपने बैंक में जाकर अपने कस्टमर केयर से बात करी, तो उन्होंने सिर्फ बताया कि होल्ड हो गया, होल्ड हो गया। कस्टमर सपोर्ट वाले बैंक वाले कुछ भी नहीं बता रहे थे। उसके बाद मैंने बैंक में जाकर ब्रांच मैनेजर से बात करी, वहाँ पर भी कुछ खास डिटेल मेरे को पता नहीं चल पा रही थी। फिर मैंने कस्टमर केयर में हायर अथॉरिटी से बात करने का ट्राई किया और ये मुझे करते करते लगभग तीन से चार दिन का टाइम लग गया। तो जिस भी बैंक में आपका पैसा होल्ड हुआ, पहले आप बैंक में जाइए, अगर वो बैंक वाले बता देते हैं क्या प्रॉब्लम है, क्या चीज़ है, तब तो सही है। नहीं बता पा रहे तो फिर आपको कस्टमर केयर में बात करनी है। कोई भी जो नॉर्मल कस्टमर केयर उठाता है उससे बोले कि आप हायर अथॉरिटी से बात करवाइए, मेरे जो ब्रांच मैनेजर है या फिर जो मेरे बैंक के कर्मचारी है वो मेरी मदद नहीं कर रहे हैं इस केस में। फिर जो है वो अपने हायर अथॉरिटी से बात करवाएंगे और फिर ये कॉल जो है आपको अपने ब्रांच में जाकर किसी भी कर किसी भी कर्मचारी को देना है जिसके यहाँ आपको ट्रांसफ़र किया जा रहा है, चाहे वो ब्रांच मैनेजर हो चाहे वो आपका असिस्टेंट मैनेजर हो, वहाँ पर जाकर बोलना है कि मुझे पैसा है मेरे अकाउंट में होल्ड कर दिया गया है और ये लोग बता नहीं रहे कि क्या सोल्यूशन होने वाला है। इसी तरीके से मैंने किया था, मेरे को यहाँ पर कोई बता नहीं पा रहा था मेरे अकाउंट में प्रॉब्लम क्या हुई है, सिर्फ बोल रहे थे होल्ड हुआ है, होल्ड हुआ है। बट अब मैं आपको बता दूं कि सोल्यूशन मैंने क्या किया। वहाँ पर मैंने कस्टमर केयर में हायर अथॉरिटी से बात करी और बैंक में जो कर्मचारी थे उनसे बात करवाया। उसके बाद उन्होंने बताया कि आपके यहाँ पर गुजरात साइबर क्राइम की तरफ से आपका जो अकाउंट है उसमें इस पैसे को होल्ड किया गया है, किसी फ्रॉड जगह से यह पैसा ट्रांसफर हुआ है, इसी वजह से आपके अकाउंट को भी यहाँ पर सस्पेंड करने का या फिर इस वाले पैसे को होल्ड करने का रिक्वेस्ट आया था बैंक के पास, और तभी उन्होंने यहाँ पर रिक्वेस्ट करा है होल्ड करने का, और इसी वजह से आपका जो पैसा होल्ड है। इसके दो तीन रीजन हो सकते हैं, पहला फ्रॉड एप्लीकेशन या फिर फ्रॉड जगह से पैसा, पैसा ट्रांसफर। दूसरा आपको बता दें एक और कह सकता है कि अगर आप मान लीजिए किसी जगह से लोन लिए है, आपका ई एम आई है पाँच छः हज़ार का, तो अगर आपने पैसे अपने bank account में तो अगर आपने पैसा उतना अपने bank account में मैनेज नहीं किया या फिर हर महीने आपका लेट हो जाता है, तो वो लोग क्या करते हैं, बैंक वाले से रिक्वेस्ट करके उतना पैसा पहले ही वहाँ पर रुकवा लेते हैं, होल्ड करवा लेते हैं, लीन करवा लेते हैं, ताकि जब बाद में ई एम आई का टाइम आए तो वहाँ से कट करवा लेंगे। दो चीज़ें होती हैं, बट मैं आपको बता दूं कि जो फ्रॉड वाला है ये ज़्यादा होता है। बाकी मैं आपको बता दूं कि फ्रॉड वाला ज़्यादा होता है क्योंकि यहाँ पर किसी किसी का सत्तर हज़ार अस्सी हज़ार इस तरीके से होल्ड कर दिया जाता है, तो वो प्रॉब्लम आती रहती है। तो यहाँ पर ये ज़्यादा होता है। बट अब मैं आपको बता देता हूँ कि सोल्यूशन क्या है। तो जैसे आपको यहाँ पर पता चलेगा कि आपका साइबर क्राइम की तरफ से यहाँ पर रिपोर्ट किया गया आपके अकाउंट को, पैसे को होल्ड करवाने का रिक्वेस्ट किया गया है, फिर आपको क्या करना है, हर डिस्ट्रिक्ट में, हर स्टेट में साइबर क्राइम की ब्रांच होती है, वहाँ पर आपको जाना है और आपको साइबर क्राइम रिपोर्ट करवानी कि सर मेरी ऐसी ऐसी दिक्कत है, यहाँ पर ये प्रॉब्लम हुआ है, मैंने ये किया था और इस वजह से मेरा जो है यहाँ पर होल्ड हो चुका है। वो सारी चीज़ें आपको पता चल जाएंगी जब आपको ब्रांच में आप जाएंगे, कस्टमर केयर से बात करवाएंगे, सारी डिटेल आपको दे दी जाएगी। यहाँ पर मेरे केस में क्या हुआ था कि गुजरात साइबर क्राइम की तरफ से मेरे अकाउंट पर रिपोर्ट किया गया था तीन हज़ार दस रुपये का फ्रॉड ट्रांजेक्शन के लिए कि कहीं ना कहीं से इसके अकाउंट में फ्रॉड तरीके से पैसे आए हैं, उसलिए हमारे अकाउंट में यहाँ पर तीन हज़ार दस रुपये होल्ड कर दिया गया। मेरे को एक जीमेल आईडी प्रोवाइड करवाई गई और वहाँ पर मुझे उस वाले जीमेल आईडी से बात करने के लिए भी बोला गया। आपको मैं बता देता हूँ कि ये वाला जो जीमेल आईडी, इसको आपको लेके जाना है अपने ज़िले के, अपने स्टेट के, कहीं पर भी जहाँ पर अभी साइबर क्राइम पे विजिट कर पाएंगे वहाँ पर जाना है, वहाँ पर रिपोर्ट करवानी है और रिपोर्ट करवाने के बाद ये आपको रिपोर्ट बैंक में ले जाकर सबमिट करनी है और फिर बैंक वाले उस वाले पैसे का जो होल्ड है वो हटा देंगे और यहाँ पर आपका जो पैसा है वो आपके अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। बट मैं आपको बता दूं कि बिना साइबर क्राइम में कंप्लेन किए हुए आपका ये पैसा जो नहीं मिलने वाला है। अगर आप सिर्फ बैंक जा रहे हैं कि बैंक वाले आपका पैसा दे देंगे, वापस कर देंगे, तो ऐसा नहीं है। उनसे डिटेल में पूछिए, अपने कस्टमर केयर में कॉल करिए, हायर अथॉरिटी से बात करिए और बैंक में बात करिए, बैंक में खड़े होकर कस्टमर केयर से बात करिए, क्योंकि आप घर से कस्टमर केयर से बात करके जाएंगे फिर वहाँ पर जाके कॉल लगाएंगे तो वो लोग नहीं उठाने वाले हैं। तो आप डायरेक्ट वहीं पर जाकर बात करिए और वहाँ पर पूरा का पूरा जो प्रॉब्लम है शेयर करिए। जो बैंक के कर्मचारी है या फिर ब्रांच मैनेजर है या फिर जो असिस्टेंट है उनसे डायरेक्ट बात करवाइए कि मेरे अकाउंट में ये प्रॉब्लम है और ये लोग सोल्यूशन नहीं दे रहे बैंक वाले, फिर वो उनको डांट लगाते हैं, सारी चीज़ें उनकी आईडी वाईडी लेते हैं और फिर वो अच्छे से आपको डिटेल प्रोवाइड करवाते हैं, अच्छे से वो डिटेल जो है खोल के आपको दे देते हैं। वहाँ पर आपका पूरा एक एक चीज़ें पता चल जाती है कि क्यों होल्ड हुआ है, क्या सोल्यूशन करने पर आपका पैसा वापस आएगा, तो वो डायरेक्ट आपको वहाँ पर बता दिया जाएगा। बाकी इस तरीके से आपको अपना पैसा लेना है वापस। आपको उम्मीद करते हैं कि समझ में आ गया क्या क्या चीज़ें करनी है। मेरे यहाँ पर सिर्फ मुझे अभी जाकर एक साइबर क्राइम में कंप्लेन करनी है, वो जो जीमेल आईडी मिला है गुजरात वाले साइबर क्राइम पे, और उस वाले रिपोर्ट को लेकर जो मैंने साइबर क्राइम किया रहेगा उसका रिपोर्ट लेकर मुझे जाकर अपने ब्रांच में सबमिट करना है और मेरा जो पैसा है वो मेरे को वापस मिल जाएगा। इसी तरीके से आपको भी यहाँ पर आपका कुछ अलग प्रॉब्लम हो सकता है, एक सोल्यूशन करने के लिए सिंपल सा आपको कंप्लेन करना पड़ेगा साइबर क्राइम में, ऐसे ऐसे हुआ है, फिर आपका यहाँ पर जो है सोल्यूशन हो जाएगा, आपका जो पैसा विड्रॉल हो जाएगा। तो इस वाले वीडियो को दोस्तों मैं एंड करते हैं, उम्मीद करते हैं कि आपको मैंने सारी चीज़ समझा दी है डिटेल में कैसे कैसे करनी है। फिर भी आपको कोई डाउट हो, कुछ और चीज़ पूछे तो हमें कमेंट करिए, या फिर आप हमको इंस्टाग्राम पे डायरेक्ट मैसेज कर पाए कि Tech Hacker Ji आईडी इधर आपको दिख रही होगी, यहाँ आप मैसेज करके हमसे डायरेक्ट बातचीत कर सकते हैं और पूरा सोल्यूशन ले सकते हैं। तो चलिए इसको हम एंड करते हैं, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, thank you.